चाल चक्र में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपको माता रानी के नवरात्रों की तैयारियां करनी है, किस तरीके से कौन-कौन सी सामग्री आपको कैसे खरीदनी है और उसको रखना कहां पर है। संपूर्ण आपको जानकारी देने का हर संभव प्रयास किया जाएगा ताकि आप पूर्ण नवरात्रों में माता रानी की श्री कृपा जरूर पा सकें। नवरात्र से ठीक एक दिन पहले समस्त सामग्रियों को आपको कैसे इकट्ठा करना है, किस तरीके से कलश स्थापना करनी है और कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, यह आपको बताने का प्रयास किया जाएगा। लेकिन पहले जानते हैं क्या है खास चाल चक्र में। चाल चक्र में हम आपको बताएंगे कि नवरात्र से पहले कैसे करनी है आपको तैयारी, कलश स्थापना की पूरी विधि क्या है, किस तरीके से आप कलश स्थापित करें, कोई किसी भी तरह से आपको दिक्कत परेशानी ना हो ये आप जान पाएंगे, और माता रानी को कैसे प्रसन्न करें ये भी आप जानेंगे, और माता रानी किस तरीके से आपको महावरदान देंगी ये भी आपको एक महा उपाय के तौर पर हम आपको बताने वाले हैं। और सटीक आपको जानकारी देने का प्रयास करते हैं कि कैसे आपको navratri की पूर्व संध्या पर तैयारियां करनी हैं ताकि आपको माता रानी का परम आशीर्वाद मिल जाए, चाहे वो आपकी नौकरी को लेकर हो, चाहे व्यापार को या फिर आपकी सेहत की बात हो। कौन-कौन सी आपको सामग्री खरीदनी है ये जान लीजिए। सबसे पहले आपको बता दूं, मां दुर्गा की तस्वीर या श्री विग्रह और स्थापना के लिए एक आपको लकड़ी की चौकी लेनी है, वो आप खरीद लीजिएगा। सवा मीटर पीला या लाल वस्त्र आपको खरीदना है, लाल चुनरी लेनी है या फिर लाल साड़ी आप माता रानी को अर्पण करने के लिए पहले से ही ले लीजिएगा। एक शुद्ध कलश की आपको आवश्यकता होगी। आम के पत्ते आप ले आइएगा, फूल माला और लाल गुलाब के फूल आपके लिए बहुत उत्तम रहेंगे। एक जटा वाला नारियल, पान के पत्ते, सुपारी, इलायची, लौंग कपूर रोली, सिंदूर, मौली जिसे हम कलावा भी बोलते हैं, और साबुत अखंडित चावल यानी कि टूटे हुए चावल नहीं लेने, और मां दुर्गा की सप्तशती की पुस्तक। ये आपको सारी सामग्री एक दिन पहले ही यानी आज के दिन ले लेनी है। अब अगला स्टेप क्या आता है, ये तो आपने सामग्रियां ले ली, अब आपको घर के मंदिर की किस तरीके से साफ सफाई करनी है ये भी आप जान लीजिए। यदि आपके घर में पूजा स्थल में भगवान के जो श्री विग्रह होते हैं या भगवान की मूर्ति होती है वो धातु की है, जैसे चांदी की है या तांबे की है या सोने की है, तो उसे आप पीतांबरी से आप साफ कर सकते हैं। घर के मंदिर में साफ सफाई एक दिन पहले ही करके मंदिर में देवी देवताओं के वस्त्र और बिछाने के लिए वस्त्रादि आप बदल दें। यानी आज ही के दिन कल की तैयारियों को समझते हुए आज ही के दिन अपनी सारी तैयारियां आप पूरी कर लीजिएगा। देवी देवताओं के वस्त्र बदल दीजिएगा, मंदिर का वस्त्र बदल दीजिएगा और मंदिर की सारी सफाई करने के बाद सुबह पूजा की तैयारी करने का इंतजार आप ना करिएगा। यानी एक दिन पहले ही हम आपको ये जानकारी दे रहे हैं ताकि आपको सुबह किसी तरह की कोई मानसिक परेशानी ना हो, जल्दबाजी में आपकी कोई पूजा ना छूटे और आपको किसी तरीके का कोई दिक्कत ना हो। रात में नहाकर ही पूजा की सारी सामग्री मंदिर के पास या घर के पूजा स्थल में आप इकट्ठा कर दीजिएगा। यानी कि आज दिन में आप सामग्री खरीद लीजिए, शाम के समय आप स्नान करिए और सारी की सारी सामग्री उठाकर घर के मंदिर में आप एक तरफ व्यवस्थित करके रख दीजिए। इस तरीके से आप सारी सामग्री भी खरीद लेंगे, क्योंकि कल सुबह भागदौड़ ज्यादा हो जाएगी, फिर ऐसा ना हो कि आपकी कोई सामग्री छूट जाए या फिर आपके मन में कोई दुविधा हो कि मैं तो अमुक सामान या कुछ ऐसा खरीदना भूल गया। तो हम एक दिन पूर्व ही आपको ये जानकारी दे रहे हैं।